स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल ऑन स्टडी क्लास पर। मैं आज आपका पार्ट थ्री का जनरल स्टडी का क्वेश्चन लेकर के फिर से आया हूँ। मैं आज ये बताने वाला हूँ कि nimnalikhit sthan किस लिए प्रसिद्ध है, या आपसे इसके बारे में अगर एक ही क्वेश्चन देखते हैं तो इसमें कई क्वेश्चन संलग्न है, यानी कि इससे जुड़ा हुआ है। कैसे? तो देखिए, Ayodhya के बारे में आपसे भी ये भी पूछा जा सकता है कि nimnalikhit के तीन-तीन मतलब वाक्य लिखिए या इसके बारे में कोई बात लिखिए, ठीक है। तो इस तरह से भी आपका इसका आंसर इसी प्रकार से देना है, और nimnalikhit sthan किस लिए प्रसिद्ध है तो भी आपका जवाब इसी तरह से देना है, इसलिए आप इसको ध्यान से देखेंगे। पहला है भुज, यह गुजरात में स्थित है, इसके बारे में बताना है। यह गुजरात में स्थित है। 26 जनवरी 2001 को आए विनाशकारी भूकंप से यह क्षेत्र सर्वाधिक प्रभावित रहा है। क्लियर। अगला है Ayodhya. Ayodhya के बारे में हमको लिखना है तो ये उत्तर प्रदेश के Ayodhya में सरयू नदी के तट पर 2000 वर्ष पूर्व कोरिया के महारानी रही हो का एक स्मारक स्थापित किया गया है, जिसका अनावरण 6 मार्च 2001 को कोरियाई गणराज्य के एक प्रति प्रतिनिधिमंडल ने किया। अगला है इलाहाबाद। इलाहाबाद है यहाँ जनवरी 2001 से सहस्त्र, सहस्त्राब्दी, सहस्त्राब्दी के पहले महाकुंभ का आयोजन, अ, हुआ। इस मेले में कुल मिलाकर 7 करोड़ श्रद्धालु गए थे। ठीक। अगला है पटियाला। पटियाला के सराय बंजरा और फतेहगढ़ साहिब जिले के साधुगढ़ र-, रेलवे स्टेशन के बीच 2 दिसंबर 2000 को त-, तड़के भीषण रेल दुर्घटना में लगभग 50 यात्री के मौत हो गई, इसलिए इसको जाना जाता है। फिर अगला पीपल गांव, उत्तर प्रदेश की इलाहाबाद बा-, शहर से 15 किलोमीटर की दूर पीपल गांव क्षेत्र स्थित खेल गांव के 30 एकड़ परिसर में राष्ट्रीय खेल अकादमी की आधारशिला रखी चुकी है, मतलब रखी जा चुकी है। अगला बड़ौदा। बड़ौदा क्या है? बड़ौदा गुजरात भारत का वह शहर है जिसे हाल ही में प्रथम मॉडल ई गवर्नेंस डिस्ट्रिक्ट घोषित किया गया है। अगला अमरनाथ। अमरनाथ क्या है? यह कश्मीर में चार हजार चौवन मीटर की ऊंचाई पर पहला मतलब पहलगाम से 45 किलोमीटर दूर स्थित है। यह हिंदुओं का प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है। अगला पॉइंट है औरंगाबाद क्या है? महाराष्ट्र राज्य का यह नगर औरंगजेब तथा उसकी पत्नी की कब्र के लिए विख्यात है। पास ही अजंता और एलोरा की गुफाएं भी स्थित है। ठीक, कानपुर क्यों है? तो यह उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा औद्योगिक नगर है। यहाँ चीनी मिले, कपड़ा मिले, ऊनी कपड़ा मिले, साबुन, इस्पात, टेंट आदि के उद्योग स्थापित है। यहाँ का जेके मंदिर देखने योग्य है। अगला जो पॉइंट है वह है कन्याकुमारी। यह भारत के दक्षिणतम भाग में तमिलनाडु राज्य में स्थित है। यहाँ सूर्योदय तथा सूर्यास्त का दृश्य देखने योग्य होता है। यही विवेकानंद रॉक स्थित है। क्लियर। अगला जो पॉइंट है वह है Mathura. उत्तर प्रदेश का यह नगर भगवान श्री कृष्ण की जन्मभूमि है, अतः यह हिंदुओं का तीर्थ स्थान है। यहाँ अनेक मंदिर है जिसमें द्वारिकाधीश का मंदिर प्रसिद्ध है। यहाँ रूस के सहयोग से एक तेल शोधक कारखाना स्थापित किया गया है। पन्ना क्या? मध्य प्रदेश का यह नगर रीवा के निकट स्थित यह हीरे की खानों के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ की ऐतिहासिक इमारत बलदेव जी का मंदिर है। पानीपत क्यों है? तो यह हरियाणा के करनाल जिले में है। यहाँ सन 1526, 1556 और 1761 में तीन निर्णायक युद्ध हुए, जिन्हें पानीपत के युद्ध के नाम से जाना जाता है। यहाँ एक रासायनिक खाद का कारखाना है। क्लियर। अगला जो है वह है पुणे। यह महाराष्ट्र में स्थित आगा खां के महल के लिए प्रसिद्ध है। गांधी जी तथा उनकी पत्नी कस्तूरबा बाजी को यहाँ नज़रबंद रखा गया था। यही कस्तूरबा बाजी की मृत्यु हुई थी। अगला है पांडिचेरी। यह चेन्नई के निकट केंद्र शासित प्रदेश है। यह पहले फ्रांस के अधिकार में था। यहाँ महर्षि अरविंद का आश्रम है। ओरोवेल नाम का अंतर्राष्ट्रीय नगर यहीं पर बसाया गया है। अगला है वाराणसी। यह उत्तर प्रदेश में स्थित और हिंदुओं का प्रसिद्ध तीर्थ है। यहाँ की हिंदू विश्वविद्यालय, विश्वनाथ का मंदिर, जंतर मंतर, रामनगर फोर्ट आदि देखने योग्य है। हरिकोटा, यह पूर्वी तट पर आंध्र प्रदेश में स्थित है। यह भारत का उपग्रह छोड़ने का केंद्र है। क्लियर। हरिकोटा में। सारनाथ, यह वाराणसी के निकट स्थित बौद्ध तीर्थ स्थल है। यहाँ डियर पार्क में गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था। यहीं पर अशोक की लाट स्थित है, जिसके शेर के चिन्ह को राष्ट्रीय प्रतीक में लिया गया। कहाँ से लिया गया? सारनाथ से। ये भी जीके में रहता है। फिर अगला है कपूरथला, पंजाब प्रांत में स्थित रेल डिब्बों का कारखाना वास्तुकला के स्मारक आदि। अगला है दुर्गापुर। दुर्गापुर जो है वह है सार्वजनिक क्षेत्र का बृहत इस्पात कारखाना, यह पश्चिम बंगाल में अवस्थित है। इस पर इस तरह के डिटेल में भी इसका पॉइंट आगे भी क्वेश्चन में रहेगा, तो इसलिए आप लोगों को देखते रहना है, ध्यान में रखना है, कई बार देखना है, क्योंकि रटने से आप इतने को रट नहीं सकते, इसलिए आपको देखते रहना है, पढ़ते रहना है, इसको ध्यान में रखते रहना है। तो फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपनी पढ़ाई अच्छे से कीजिए। Thank you for watching.